Hi everyone, welcome to JimsOrbit. अब हम एक्सरसाइज 9.4 के आगे के क्वेश्चन कर रहे हैं, जो कि क्वेश्चन नंबर 11 से शुरू होता है। क्वेश्चन नंबर 10 तक हमने कर लिया है, जहाँ पर हम जनरल सोल्यूशन निकालते हैं। अब हम 11 टू 14 आज करेंगे इस वाले पार्ट में, जिसमें हम पर्टिकुलर सोल्यूशन निकालेंगे। पर्टिकुलर सोल्यूशन के लिए बेसिकली एक एक्स्ट्रा कंडीशन दी होती है, y की वैल्यू होती है जब x की कोई वैल्यू पुट की जाए तो x आपको पता है इनपुट वेरिएबल होता है और y आउटपुट वेरिएबल है। तो जब भी y की वैल्यू पता होती है और x की वैल्यू उसमें इनपुट की जाती है तो उसके अकॉर्डिंगली एक कांस्टेंट की फिक्स वैल्यू हो जाती है, उस आर्बिट्रेरी कांस्टेंट जो कि एक्चुअली एक वेरिएबल का तरह ही है, लेकिन उसकी एक फिक्स्ड वैल्यू आ जाती है और एक वो पर्टिकुलर सोल्यूशन के नाम से जाना जाता है। तो इसे करने के लिए हमें पहले तो इंटीग्रेट करना ही पड़ेगा। वो प्रोसेस पूरा सेम है जो आपने क्वेश्चन नंबर 10 तक किया है, सिवाय इंटीग्रेशन के डिफरेंट फॉर्मूले यूज हो सकते हैं, डिफरेंट कंडीशंस यूज हो सकती हैं। चलिए इसको करते हैं, फिर आगे बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको पता है कि आपको फंक्शन ऑफ एक्स और फंक्शन ऑफ वाई को सेपरेट करना होता है, क्योंकि ये वेरिएबल सेपरेबल का केस है। तो dy के लिए कुछ भी नहीं है और y का कोई कुछ है ही नहीं, जो है बस वो राइट हैंड साइड में एक x है और लेफ्ट हैंड का जो x फंक्शन है वो भी राइट हैंड में आ जाएगा डिनोमिनेटर में। तो मैंने बस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन टाइप का कुछ किया है और इसको मुझे इंटीग्रेट करना है। अब आपको पता होगा कि ये जो एक्सप्रेशन लिखा है इसमें डिनोमिनेटर जो है वो डिग्री जो है वो न्यूमरेटर की डिग्री से ज़्यादा है। इसका मतलब ये एक प्रॉपर फ्रैक्शन है और एक प्रॉपर फ्रैक्शन को जनरली हम पार्शियल फ्रैक्शन से करते हैं, है ना। तो पार्शियल फ्रैक्शन लगेगा क्योंकि नीचे आप देखिए यहाँ पे डेरिवेटिव का यूज़ नहीं हो सकता, f dash x upon f x तो बन नहीं रहा है। वही मैं सबसे पहले ट्राई करता हूँ, फिर डिनोमिनेटर न्यूमरेटर वाले केस में बन जाता है। तो थ्री एक्स स्क्वायर आएगा, ऊपर एक्स स्क्वायर है, टू एक्स आएगा, एक्स है, वन आएगा, है ही नहीं। तो ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा, इसलिए अभी हम क्या करते हैं, इसमें अज्यूम करते हैं इसको पार्शियल फ्रैक्शन। तो ये मैं साइड में करूँगा, ठीक है, कि मैं two x square plus x upon x cube plus x square plus x plus one को ए अपॉन, अच्छा नीचे पहले फैक्टर करते हैं इसको, चलिए पहले इसको हम फैक्टर कर लेते हैं। तो एक मिनट दीजिए मुझे, let us do the partial fraction, let us find the partial fraction कर सकते हैं, बेटर है। Let us find the partial fraction for this term, ठीक है। तो हमें इसे करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले शुरुआत करते हैं। इसको हम पहले फैक्टर फॉर्म में लिखेंगे, तो this can be written as two x square plus x upon, इसको हम क्या लिख सकते हैं, देखिए एक्स स्क्वायर कॉमन जा रहा है, एक्स प्लस वन और हम्म वन जा रहा है, एक्स प्लस वन, अच्छा एक्स प्लस वन जा रहा है, मैं वही सोच रहा था कि क्या ही जा रहा है इसमें, ठीक है। सो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, ऐसा करता हूँ, मैं एक काम करता हूँ, इसको यहाँ लिख लेता हूँ इसके नीचे, थोड़ा सा इजी और एक्सेस लगता है, ठीक है। और यहाँ पे हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, ऊपर कॉमन का कोई वैल्यू नहीं है क्योंकि हमें वैसे भी पार्शियल फ्रैक्टर, पार्शियल फ्रैक्शन निकालने हैं उसके, पार्शियल फ्रैक्शन मेथड है बेसिकली। तो x square plus one separate करना है वैसे, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, a upon x plus one plus b upon, नहीं लिख सकते क्योंकि नीचे क्वाड्रेटिक है, तो बी एक्स प्लस सी लिखेंगे और आएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन। अगर आपको याद हो नीचे क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है तो वो ऊपर बी एक्स प्लस सी आता है। अब आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना होता है तो ये हो जाएगा two x square plus x equals to a times x square plus one और ये हो जाएगा b x plus c times x plus one. तो आपको क्या करना होता है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर को इक्वल करना होता है। सबसे पहले आप इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, तो ये हो जाएगा a x square plus a, यहाँ से आएगा b x square plus b x plus c x plus c. तो यहाँ से a plus b coefficient of x square है, फिर है b plus c coefficient of x plus a plus c constant term. अगर ये दोनों लेफ्ट हैंड और राइट हैंड इक्वल हैं तो ये तभी हो सकते हैं जब दोनों के कोफिशिएंट्स भी इक्वल हों। This implies, so equating coefficients of on both the sides, equating coefficients of x square x and the constant term, क्या मिलेगा यहाँ पे टू इज इक्वल्स टू आएगा ए प्लस बी, दूसरा यहाँ से आएगा वन क्योंकि एक्स का कोफिशिएंट वन है, बी प्लस सी, और कांस्टेंट यहाँ पे जीरो है, so zero is equals to a plus c. यहाँ से हमें मिल जाता है a is equals to minus c. ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है कि ए माइनस सी के बराबर है, तो ए माइनस सी के बराबर है तो यहाँ से ए को आप रिप्लेस कर सकते हैं। तो इक्वेशन वन टू मान लीजिए इसको, तो ये this therefore equation one and two becomes, equation one क्या हो जाएगी, ए क्या है तो ए तो ए प्लस बी ही है, उसको वैसे ही लिखते हैं, और सी की जगह माइनस ए रख देते हैं। तो सी की जगह जब माइनस ए रखेंगे तो वो क्या होगा, minus a plus b is equals to one. अरे ए माइनस सी है तो सी माइनस ए भी तो है, तो सी की जगह हमने क्या रिप्लेस कर दिया सेकंड इक्वेशन में, माइनस ए, तो माइनस ए प्लस बी। तो अब हम इसे ऐड कर सकते हैं, आप चाहें तो सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, तो ये हो जाएगा two b is equals to three, या फिर मैं कह सकता हूँ कि b is equals to three by two. अगर बी थ्री बाई टू तो कहीं भी रख दीजिए, so a plus b is equals to two, तो ए प्लस, बस इक्वेशन सॉल्विंग है इसमें, मतलब कुछ ऐसा एडवांस तो नहीं कर रहा हूँ कि एक्सप्लेन करूँ। Two minus three by two हो जाएगा one by two, so a is one by two, b is three by two, और सी की वैल्यू माइनस ए के बराबर है। इसको मैं थोड़ा सा ऐसे ही लिख देता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं रिप्लेसमेंट वैसे कर रहा हूँ तो फिर सही नहीं है। तो ये हो जाएगा c equal to minus a, तो c आ जाएगा माइनस वन बाई टू। तो देखिए आपको a पता लग गया, आपको b पता लग गया और आपको c पता लग गया। ये तीनों पता होने चाहिए थे because this was the major the major part here and now we have found that. तो अब हमें क्या करना है, इसको रिप्लेस करना है इस वाले से। तो ये पूरा एक्सप्रेशन जो है, आप ये वाले एक्सप्रेशन को प्लीज़ नोट डाउन कर लीजिए। ये जो पूरा एक्सप्रेशन है न्यू, ये ये चेंज हो जाएगा a upon x plus one और b x plus c upon x square plus one के टर्म में, ठीक है। तो what I am going to do is I am going to copy this expression, ठीक है। एक मिनट, इस पूरा कॉपी क्यों नहीं हुआ। हम्म, सो अब आप ध्यान से देखो, तो अब मुझे ये पता है कि ये जो एक्सप्रेशन आया है, ठीक है, ये जो एक्सप्रेशन है इसमें ए की जगह क्या रखना है, वन बाई टू, तो ये हो जाएगा one by two upon x plus one. B की जगह क्या रखना है, थ्री बाई टू, सी की जगह minus one by two, x है upon x square plus one. थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, पूरा वन बाई टू सब में कॉमन है, वन बाई टू को बाहर ले लेते हैं। So what we will get, we will get one upon x plus one plus x three x minus one upon x square plus one. ध्यान से देखिए मैंने क्या किया, इस पूरे एक्सप्रेशन को मैंने लिख लिया है, वन बाई टू बाहर ले लिया न्यूमरेटर में, तो वन अपॉन एक्स प्लस वन, यहाँ से भी वन बाई टू जाएगा तो थ्री बचेगा तो थ्री एक्स, यहाँ से वन बाई टू जाएगा तो वन बचेगा तो वन, तो three x minus one upon x square plus one. This is the whole expression for the term that we wanted to integrate, which we couldn't do क्योंकि वो सिचुएशन में होता ही नहीं है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, hence the integration term is integral dy is equals to integral half बाहर 1 upon x plus 1 plus 3x minus 1 upon x square plus 1 dx। बात समझ गए आप, यहाँ तक समझ गए कि नहीं? देखिए थ्री एक्स माइनस वन हुआ है, मैं फिर से एक बार बता देता हूँ, ये पूरा जो था ये पूरा पार्शियल फ्रैक्शन हुआ, तो बी एक्स प्लस सी आता है और ये पूरा एक्सप्रेशन बन गया one upon x plus one और three x minus one upon x square plus one. अभी इसको करने के लिए भी बहुत दिमाग लगाना, अभी ख़त्म नहीं हुआ है ये तो, अभी आपने सिर्फ पार्शियल फ्रैक्शन किया, अभी तो इसको स्टैंडर्डाइज करना पड़ेगा। अब सुनिए मेरी बात को, घबराइए नहीं, ठीक है। तो ये वाई लिख देता हूँ, half integral one upon x plus one, ध्यान से देखिए इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, plus three x upon x square plus one लिख सकता हूँ, ठीक है। हाफ को बाहर रखा हूँ मैं पूरे में।
यहाँ देखिएगा मैं लिख रहा हूँ minus one upon x square plus one. यहाँ तक तो आपको लगता है कि पूरा एकदम रटा होगा, कुछ नहीं किया मैंने, बस पूरे टर्म को जो रिप्लेसमेंट किया है उस टर्म को मैंने एक्स थ्री एक्स को अलग कर लिया है और वन को अलग कर लिया है। ऐसा क्यों किया? क्योंकि f dash x upon f x बनाना है। तो मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, देखिए इंटीग्रल, सॉरी ये इंटीग्रल का साइन बहुत गलत जगह लगा हुआ है, यहाँ लगाते हैं। तो ये लगा integral one upon x plus one. इसको देखिए मैं लिख सकता हूँ three by two two x upon x square plus one. मैं ही, मैंने ही क्रिएट किया है टू, तो मुझे डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा, पर मैंने किया ही क्यों क्रिएट? क्योंकि भाई एफ एफ एक्स का डिफरेंशियल चाहिए था न्यूमरेटर में, क्योंकि एक्स स्क्वायर का डिफरेंशियल होता है टू एक्स, थ्री एक्स नहीं होता है। तो इसीलिए मुझे इसको डिफरेंशिएट करने के लिए ऊपर टू चाहिए था, वो टू को मैंने ऐड किया और हटा दिया, मतलब ऊपर रखा और हटा दिया, क्रिएट किया और डिस्ट्रॉय किया। और ये तो स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, इसको तो कोई चेंज करने की जरूरत ही नहीं है। तो tan इनवर्स एक्स है सीधे सीधे, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, इसको इंटीग्रेट करना है, तो ये सीधे सीधे इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आएगा, half one upon x plus one का होगा log of x plus one, ये है three by two log of x square plus one, ये है minus tan of tan inverse x, sorry, plus एक कांस्टेंट टर्म आएगा। ध्यान से देखिएगा अभी यहाँ में इसके साथ एक कांस्टेंट टर्म भी आएगा, तो ये पूरा एक एक्सप्रेशन आएगा और एक कांस्टेंट टर्म आएगा। आप चाहो तो लॉग के अंदर ये सब टू बाई थ्री पावर करके कर सकते हो, पर कोई फायदा नहीं है उन सब चीज़ों का, ठीक है, कुछ होगा नहीं अभी खास। This is the enough part जहाँ तक हम पहुँचे हैं। यहाँ तक नहीं समझ में आया तो दोबारा वीडियो को प्ले करके देखिएगा प्लीज़, क्योंकि मैंने सिर्फ सिंप्लीफाई किए चीज़ों को और पूरा सॉल्व किया है। आपको वापस से जाके एक चीज़ देखनी चाहिए, जब y की वैल्यू y, जब x zero होता है तो y one होता है, जब x zero होता है तो y one होता है, ठीक है, ये याद रखना है। मैं पर्टिकुलर सोल्यूशन निकालना है ना, तो जब, जब सुनिएगा मेरी बात, जब x zero होता है तो y one होता है, यही लिखा था, चेक कर लीजिए, जब x zero होता है तो y one होता है। तो चलिए करते हैं। तो अब हमें पता है कि जब when x is zero y is one, तो ध्यान से देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, y की वैल्यू वन है, हाफ, एक मिनट, हाँ सही है, हम्म, एक सेकेंड सॉरी, हाँ ये बेटर है, half log of zero plus one plus three by two log of zero plus one minus tan inverse zero plus constant term. अब ध्यान से देखिए, log one zero, log one zero, tan inverse zero zero ही होता है। So this whole term is zero. तो बेसिकली दिस इंप्लाइज, क्या इंप्लाई कर रहा है ये कि c का वैल्यू कितना आ गया, वन के बराबर आ गया, तो कांस्टेंट क्या आ गया, वन आ गया। अगर कांस्टेंट वन आ गया तो देयरफॉर Particular solution is y is equals to half log of x plus 1 plus 3 by 2 log of x square plus 1 minus tan inverse x plus 1. That's the final answer. समझ गए बात को? मैं समझ रहा हूँ थोड़ा लेंदी क्वेश्चन है कंपैरेटिवली बाकी क्वेश्चन से, क्योंकि इसमें पार्शियल, जब भी पार्शियल फ्रैक्शन फॉर्मेशन होते हैं ना तो बहुत, ये तो मतलब आप समझ लीजिए कि फिर तो लेंदी होना ही है क्वेश्चन को, ठीक है। यहाँ पे इसको छोटा करने का भी रास्ता नहीं था क्योंकि नीचे क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन था, एक, एक फैक्टर क्वाड्रेटिक था और एक फैक्टर लीनियर था। दोनों लीनियर होंगे तो बहुत जल्दी कर दूँगा मैं, पर दोनों फैक्टर मतलब क्वाड्रेटिक में यही फाइट है कि आपको फिर वो ये वाले मेथड से करना पड़ता है, बहुत लेंदी हो जाता है। एक डिफरेंशियल मेथड भी होता है, लेकिन I think it's not required in grade 12, वो इंजीनियरिंग में सिखाते हैं, डिफ्रेंशिएट करके भी आ जाते हैं एलिमेंट्स के आंसर, लेकिन छोड़ देते हैं वो, ठीक है। Let's move to the next question. हाँ, ये भी पार्शियल फ्रैक्शन ही लग रहा है, चलिए करते हैं। इसमें फिर से वही है, dy को तो यही रखेंगे, 1 upon x times x square minus one d x. अब ध्यान से देखिए, इसमें भी नीचे एक क्वाड्रेटिक और एक लीनियर है, पर ये क्वाड्रेटिक थोड़ा अच्छा है, ये क्वाड्रेटिक फैक्टराइज हो सकता है लीनियर में, समझे बात को। तो ये क्या हो सकता है, x, x minus one और x प्लस वन, तो x plus one x minus one लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए जब इस तरीके से आप लिख लेते हैं तो इसको पहले पार्शियल फैक्टराइज करना होता है, करना होता है। तो let us take the term और the, the expression whatever you call that as of now, तो ये हो जाएगा। वैसे दोनों का अलग मतलब होता है, मुझे पता है, मैथ्स उतनी मुझे भी आती है, पर I am I am not into that as of now, ठीक है। तो ये हमने टर्म लिया, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको लिखेंगे one upon x, x plus one. इसको मैं जल्दी करके दिखाता हूँ आपको क्योंकि ये लीनियर है पूरा। तो a upon x plus b upon x plus one plus c upon x minus one. अब क्या करना है आपको, आप एकदम आप चाहो तो एक्स का शॉर्टकट होता है कि एक्स को जीरो रख के ए आता है, पर क्यों आता है फिर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे, तो वो नहीं हो, इसलिए मैं आपके लिए एक चीज कर रहा हूँ बस, ठीक है। मैंने क्या किया बता देता हूँ क्या किया। मैंने ये पूरे टर्म को उठाया और इस पर मल्टीप्लाई किया, इस पर मल्टीप्लाई किया और इस पर मल्टीप्लाई किया। बेसिकली मैंने तीनों टर्म पे मल्टीप्लाई करना है क्योंकि मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, उसको यहाँ से उधर ले जा रहा हूँ। क्रॉस तो नहीं बोलूंगा मैं, इधर के डिनोमिनेटर को उधर के न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। तो ऐसा करने से एक्स और एक्स कट गया, ऊपर x plus one x minus one बचेगा, इसमें x plus one x plus one cut गया तो एक्स और एक्स माइनस वन बचेगा। तो वही किया है मैंने, ठीक है।
अब सुनिए मेरी बात को ध्यान से, यहाँ से सुनिए। मैं x को एक बार रखता हूँ जीरो, क्योंकि ये तीन हैं और इनके जीरोज हैं, ये x ये जीरो पे जीरो होगा, ये माइनस वन पे जीरो होगा और ये वन पे जीरो होगा, सही है। तो एक बार आप x को जीरो रखिए, तो जब आप x को जीरो रखोगे तो देखो क्या होगा, ये वाला टर्म गायब हो जाता है और ये वाला टर्म भी गायब हो जाता है। यहाँ पे जीरो रखने पे जीरो जीरो बचता है, वन इंटू माइनस वन क्या होता है माइनस वन, तो a का वैल्यू आता है यहाँ पे माइनस ए बराबर वन, तो a बराबर माइनस वन लिखूंगा वो मैं। जब आप x को जीरो रखोगे तो ये आपको मेंटली करना होता है, इसीलिए जल्दी हो जाता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन, तो a इंटू माइनस वन आएगा, this implies a is equal to minus one. तुरंत से आंसर आ जाता है इसमें, तुरंत से आंसर आ जाता है। अब आप x को एक बार माइनस वन रख लो, माइनस वन पे ये b वाला टर्म के नीचे वाला गायब होता है इसलिए, तो माइनस वन रखोगे तो ए जीरो, ये वाला टर्म जीरो हो जाएगा पूरा, क्योंकि माइनस वन प्लस वन हो रहा है। ये वाला टर्म भी जीरो हो जाएगा क्योंकि माइनस वन प्लस वन हो रहा है। क्या बचेगा यहाँ पे, क्या बचेगा यहाँ पे, माइनस वन माइनस वन, तो माइनस टू हो जाएगा, इंटू माइनस वन तो टू बन जाएगा। सुनिए मेरी बात ध्यान से, एक बात सुनिए, अगर लेफ्ट हैंड ये हमारे भाग्य है कि लेफ्ट हैंड में वन लिखा हुआ है, मान लेते हैं लेफ्ट हैंड में एक्स लिखा होता तो आप उस एक्स की जगह भी यही वैल्यू पुट कर रहे होते, समझ रहे हैं। ये तो हमारा भाग्य है कि वन लिखा और वन के इक्वल हम सब कुछ कर रहे हैं। जो भी लेफ्ट में भी एक्स की वैल्यू रखनी होती है, राइट में भी रखनी होती है, सिर्फ राइट में नहीं रखते हैं एक्स की वैल्यू, ठीक है। पर डिसाइड कैसे करते हैं वो एक्स की वैल्यू, डिनोमिनेटर कब जीरो हो रहा है इंडिविजुअल ईच टर्म का, वो वैल्यू से डिसाइड करते हैं, ठीक है। अच्छा, तो ये हो जाएगा वन इज इक्वल टू, ये तो रहेगा, एक सेकेंड, हाँ, तो ये जाएगा one is equal to, second वाला टर्म रहेगा b into minus one into minus two, तो b की वैल्यू क्या हो जाएगी वन बाई टू। अरे b की वैल्यू वन बाई टू नहीं होगी क्योंकि ये माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, टू इधर आएगा तो डिनोमिनेटर में, सही बात है। अच्छा, अब x को क्या रखेंगे, वन रखेंगे। जब x को वन रखेंगे तो क्या होगा, हाँ ये वाला टर्म जीरो हो जाएगा क्योंकि वन माइनस वन होता है, ये वाला टर्म भी जीरो हो जाएगा क्योंकि वन माइनस वन जीरो होता है, तो ये रह जाएगा। तो अब की बार c की वैल्यू निकलने वाली है, ठीक है। तो वन रखेंगे x की जगह तो ये आएगा, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, थर्ड वाला टर्म बचेगा तो c, वन तो वन ही है, वन प्लस वन तो टू, तो c की वैल्यू भी क्या आ गई वन बाई टू, क्या आ गई वन बाई टू। तो a one minus one है, b हाफ है और c वन बाई टू है। तो जो एक्सप्रेशन है वो हो गया, यहाँ पे लिख दीजिएगा वो सारी लाइनें। तो integral d y is equals to integral, ध्यान से देखिए क्या लिखना है मुझे, ये पूरा लिखना है, ठीक है। वन अपॉन ये पूरा फैक्टराइज हो गया है, ये फैक्टराइज होके क्या बन गया, a की वैल्यू माइनस वन, बी की वैल्यू हाफ, नीचे x प्लस वन रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, और c की वैल्यू भी हाफ और नीचे x माइनस वन रहेगा। ये पूरा एक्सप्रेशन dx के साथ, तो ये पूरा एक्सप्रेशन dx के साथ, सही है, सही है। अब देखिए आपको सभी इंटीग्रल पता है, फटाफट लगाइए, ज़्यादा दिमाग मत चलाइए। माइनस हो जाएगा यहाँ log x, सुनिए मेरी बात को, x प्लस वन का इंटीग्रल लॉग में आ जाएगा क्योंकि x का कोफिशिएंट वन है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, और यहाँ भी हाफ, ये हो जाएगा log of x minus one. समझ गए बात को? अब सुनिए मेरी बात एक और, ये y एक कांस्टेंट टर्म आएगा। अब मैंने आपको पहले क्या सिखाया था कि हमेशा जनरल सॉल्यूशन में मैंने क्या बोला था कि प्लस लॉग सी ले लो। सुनो मेरी बात को आप सब लोग, कि मैंने बोला था कि प्लस लॉग सी ले लो क्योंकि सब लॉग हो जाएंगे, कंबाइन वगैरह हो जाएगा, लॉग हट जाता है, लॉग इस साइड भी होता है तो हट जाता है, थोड़ा अच्छा लगता है। यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ता, मैंने बोला था पर्टिकुलर निकालते समय कोई फर्क नहीं पड़ता, ऑटोमेटिकली आंसर एडजस्ट करता है, सेम ही आएगा। तो आपको क्या करना है, सी का वैल्यू निकालने के लिए एक्स को टू रखना है और वाई जीरो हो जाता है। ये लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है। तो when x is two y is zero, when x is two y is zero, so we know that, we know that when x equals to 2, sorry, y equals to 0, तो क्या हो जाएगा, 0 is equals to minus log 2 plus half log 2 plus 1 plus half log 2 minus 1 plus c। अब सुनिए मेरी बात को, ये तो होगा माइनस लॉग 2, ये लॉग 3 हो जाएगा तो हाफ लॉग 3, ये लॉग 1 हो जाएगा जो कि 0 हो जाता है, तो ये टर्म तो क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, this whole term will be 0, ठीक है। अच्छा, ये टर्म 0 हो जाएगा प्लस कांस्टेंट टर्म यहाँ 0। अब सुनिए मेरी बात को, ये हाफ को इसकी रूट बना दीजिए तभी लगा पाएंगे log a minus log b, तो ये हो जाएगा 0 minus log 2 plus log 3 to the power half, और वो क्या होता है, रूट होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा log root three plus c। अब लिखा है log a minus log b, तो what is log a minus log b। अच्छा पहले ऐसे करते हैं, c निकाल लेते हैं, तो इसको इधर बुला लेते हैं, तो ये हो जाएगा log 2 minus log root three बराबर c। अब लगाते हैं, log 2 इधर भेज दिया, log root 3 इधर भेज दिया, log a minus log b is log a by b, तो it will be log 2 by root 3. So what is the value of c? Log 2 by root 3, that is the c value. अब बस इतना करिएगा कि ये क्वेश्चन उठाइए, ठीक है, ये क्वेश्चन उठाइए और इस इक्वेशन में उठा के c का वैल्यू लिख दीजिए, बस कहानी खत्म। ये हो जाएगा log 2 by root 3. अब सभी log को कंबाइन किया जा सकता है, but I am ignoring that fact, और आंसर आ गया, सही है। तो इसी तरीके से हम इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। These are lengthy question, I know it. Particular solution निकालना है, वो भी काफी लॉगरिथमिक आ रहे हैं, पर ठीक है, इतना मतलब कठिन नहीं है, लेंदी है आई एक्सेप्ट, कठिन है I can't accept, sorry. Next करते हैं, आ, इसमें कॉस दिया हुआ है, ठीक है, करते हैं इसको भी, करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अरे क्या ही घबराना, घबराते क्यों हैं। कॉस के अंदर dy by D x है, अच्छा तो पहले dy by D x को निकालना पड़ेगा कॉस से, तो ये कॉस इनवर्स से हो जाएगा। सुनिए मेरी बात को ध्यान से, बेवकूफ़ बना रहा है, ये एक्स नहीं है, तो आपको कोई यूवी वाला कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आप प्लीज़ इसमें कंफ्यूजन मत करिएगा। कॉस इनवर्स ए में आप कभी भी किसी भी परिस्थिति में माइनस से यहाँ पे ये एक्स नहीं मानेंगे, ठीक है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें dy लिखना पड़ेगा। X मत मानिएगा, वो एक कांस्टेंट टर्म है, ठीक है। अब इंटीग्रेट करते समय ये y हो जाएगा, ये कांस्टेंट की तरह बाहर आ जाएगा और सिर्फ x आएगा इंटीग्रल खत्म, और एक कांस्टेंट टर्म, एक दूसरा c आएगा। ये a हम नहीं निकाल सकते, it it is given in the question, और उसके लिए निकालने के लिए कुछ बोला भी नहीं है, बस हमें c निकालना है जो आता है इंटीग्रेशन कांस्टेंट, उसकी वैल्यू में निकालनी है। निकालते हैं, x zero है तब y one है, तो when x is zero y is one, so one is equals to x को जीरो रखिए तो ये तो पूरा टर्म ही जीरो हो जाएगा, तो c की वैल्यू क्या आ गई वन, तो डिफरेंशियल इक्वेशन क्या हो गई, so the solution, sorry, so the solution is, और the particular solution is y is equals to x cos inverse a plus one. Why one? Because c का वैल्यू वन आया ना भाई, x को जीरो रखा तो ये पूरा टर्म गायब हो गया, तो c के बराबर है वन, y के y की वैल्यू क्या थी वन, तो c बराबर वन हो गया था। सही बात है कि नहीं? दैट्स द आंसर. ये जल्दी हो गया, चलिए ये अच्छी बात है। नेक्स्ट करते हैं, लास्ट क्वेश्चन है इस, इस पार्ट के अंदर का, फोर्टीन्थ वाला, क्योंकि ये इलेवन टू फोर्टीन लिखा था सिर्फ। तो इसमें dy by d x y tan x है, तो बुला लेते हैं y को यहाँ, आसान लग रहा है बहुत, और tan x d x लिख देते हैं। ये तो बिल्कुल वन टू टेन वालों की तरह ही है। वन अपॉन वाई का इंटीग्रल क्या होता है, लॉग वाई। अरे आपको टेन एक्स का याद है? हाँ होता है लॉग सीकेंट एक्स। कई लोग इसे माइनस लॉग कॉस एक्स भी लिखते हैं, पर यहाँ पॉजिटिव सही है, लॉग सीकेंट एक्स प्लस एक कांस्टेंट टर्म। अब देखिए इसको आप कई लोग ये कह सकते थे सर आप तो अभी तो कहते थे लॉग लिखते हैं हम, आज आप लॉग नहीं लिख रहे हो क्योंकि आपको तो वैल्यू डालनी है तो आप लॉग नहीं लिखोगे, आंसर अलग आएगा। तो मैं उनसे ये कहूंगा चलो मैं तुम्हारे लिए ये लिखता हूं और, और मैं दिखाऊंगा कि आंसर सेम कैसे आता है। चलिए, तो y वन है जब x जीरो है, तो when x is zero y is one, तो ये हो जाएगा log one is equals to log of secant zero plus c. अच्छा आपको पता है लॉग वन वन क्या होता है, जीरो। अच्छा कॉस जीरो वन होता है, सीकेंट जीरो भी वन होता है, तो लॉग वन फिर आएगा तो जीरो प्लस सी, तो सी का वैल्यू क्या आ गया यहाँ से जीरो। तो मेरा फाइनल सोल्यूशन क्या आया, what is the particular solution, it is log y is equals to log of secant x, correct, क्योंकि सी का वैल्यू तो जीरो आया है, तो मैं हटा देता तो y की वैल्यू आ गई सीकेंट x, तो y is equal to क्या है, secant x is the solution, y is equal to secant x is the solution, ठीक है। अच्छा तो यहाँ देखिए, अब यहाँ भी पुट करते हैं हम, ठीक है, तो यहाँ पुट करेंगे, जब y वन है तो log वन और सीकेंट उसको क्या है जीरो, तो log of secant zero, ठीक है, तो x की वैल्यू क्या है जीरो प्लस log c, तो ये जीरो है, सीकेंट जीरो वन होता है, log वन जीरो होता है, log वन जीरो होता है, तो जीरो बराबर log c आ गया। C क्या होगा जब log जीरो हो रहा होगा उसका e to the power zero, c क्या हो रहा होगा, c हो रहा होगा, अरे यहाँ पे e है ना, e to the power zero, तो c की वैल्यू क्या होगी वन। रुकिए रुकिए, आप कहेंगे सर देखिए आंसर अलग आ गया, आपने बोला था c यहाँ जीरो है, यहाँ c one है, अरे रुकिए तो, रुकिए तो, आपको तो फाइनल आंसर निकालना है ना इससे, यही तो आपका सोल्यूशन था ना, यही तो था ना इंटीग्रेट करने के बाद जो आया था, जहां जब आपने कहा मैं लॉग लूंगा आपकी बार, क्योंकि आप तो लॉग बोलते थे, तो जब मैं इसमें रखूंगा, जब मैं इसमें रखूंगा c का वैल्यू वन, तो ये वैल्यू पूरी क्या बन जाएगी लॉग वन जीरो, क्या बचेगा लॉग सीकेंट एक्स। क्या आंसर आएगा, क्या आंसर आ रहा है अभी भी? आप इसे वेरीफाई करना चाहते हो, आइए आपको मैं एक्सरसाइज टू में जंप करा दूं। वेरीफाई करना है, y is equal to secant x, d y by d x क्या होता, ये इसका सोल्यूशन है कि नहीं मैं वेरीफाई करता हूँ। Secant x into tan x होता, पर सीकेंट x तो y है, तो इसको मैं रिप्लेस कर सकता हूँ, तो y tan x, यानी d y by d x इसके बराबर आ रहा है y tan x। Question क्या दिया था, d y by d x बराबर y tan x। देखा पूरा पैक कर दिया मैंने उठा के, वन टू थ्री फोर सब एक्सरसाइज पैक कर दी, जितनी बातें अब तक कही हैं सब सही थी, सब कुछ सही था, सी लो लॉग सी लो फर्क नहीं पड़ता, बोलता आ रहा था, अभी भी बोलता सेम चीज है। वो सिर्फ वो मैंने बोला था लॉग लेते हैं कि थोड़ा पैकिंग अच्छी लगती है देखने में। अगर ये जनरल सोल्यूशन लिखना होता तो मैं ये वाला अप्रोच लेता, अगर मुझे पर्टिकुलर सोल्यूशन लिखना है तो मैं फर्क ही नहीं पड़ता मैं सी लूं या लॉग सी लूं, बल्कि मैं सी ही लूंगा, जल्दी हो जाएगा मेरा सॉल्व, तब मैं लॉग वॉग के चक्कर में नहीं पड़ूंगा। लेकिन अगर जनरल सोल्यूशन लिखना होगा तो मैं लॉग लूंगा, क्यों? क्योंकि तब मेरा फाइनल आंसर दिखेगा कुछ ऐसा, y is equals to log a plus log b के फॉर्मूले से आएगा c secant x। ये मेरा है जनरल सोल्यूशन सजाने के लिए, ये मेरा तो पर्टिकुलर सोल्यूशन आ ही रहा है secant x, क्योंकि c का वैल्यू वन हो जाता है। सॉरी यहाँ पे नहीं होता है क्योंकि यहाँ तो अलग है, यहाँ से अलग आएगा, ये कंफ्यूज नहीं करना है, छोड़े छोड़े कुछ नहीं बोला मैंने। C का वैल्यू यहाँ पे वन है ना, समझ रहे ना, यहाँ c का वैल्यू क्या आ रहा है वन आ रहा है, तो वन रखेंगे तो y secant x ही तो आएगा। कैसे कर लो, सब सही है। यहाँ पे c का वैल्यू अलग है क्योंकि सिचुएशन अलग है, यहाँ अलग सिचुएशन है।
फाइनल आंसर कभी चेंज नहीं होता। I hope you have liked this video. I hope you have understood this final part of the question. That's the, the, the best one. It summarizes everything what we have learned so far in the exercise 9.1 to 9.4 till 14. Next part में मिलते हैं and I hope uh, video अच्छा लग रहा हो तो Share कर दीजिएगा। We'll see in the next video. Take care.